18वीं प्रतिज्ञा जो बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने हमें दिलवाई, आ, वो है कि मैं अपने जीवन को बौद्ध धर्म के तीन सिद्धांतों ज्ञान, शील और समता पर डालने का प्रयास करूंगा। ज्ञान, आप जानते हैं कि बिना ज्ञान के कुछ भी संभव नहीं है, और ज्ञान तक पहुंचने के लिए शील के मार्ग को अपनाना नितांत जरूरी है। और उस शील के मार्ग को हर तरह से अगर हम देखा जाए, अभी जो पीछे ये तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं और सत्रहवीं प्रतिज्ञाएं बाबा साहब ने हमें दिलाई, तो वो पंचशील, वही शील के पांचों सिद्धांत हैं। उसी के लिए उन्होंने कहा है कि मैं शील के जो मार्ग है, जो बौद्ध धर्म का एक आधार है, उस पर चलने की प्रतिज्ञा करूंगा। और समता, समता बहुत ही महत्वपूर्ण एक जीवन के लिए जरूरी अंग है। और देखा जाए तो इस देश में तो शुरू से लेके आज तक भी असमानता ही असमानता भरी पड़ी है, समता यहां कहीं भी नहीं नजर आती। और इंसान को जब तक इंसान नहीं समझा जाए, समान नहीं समझा जाए, समानता के आधार पर उसके साथ व्यवहार नहीं किया जाए, उसके प्रति आचरण नहीं किया जाए, उसे समानता के आधार पर सम्मान नहीं दिया जाए, तो जीवन में तरक्की संभव नहीं है। और समता हमारे जीवन में, सभी के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण एक स्थान रखती है। इस देश में हजारों साल से असमानता व्याप्त रही है, ऊंच नीच का व्यवहार रहा है, आज भी ऊंच नीच इसी तरह से अपनाई जा रही है। दिखावे के लिए जरूर ये सब कुछ है कि भाई सब ठीक ठाक है, सब समान है, कानून की नजर में सब समान है, लेकिन कानून में भी कौन समान है? पैसे वालों के लिए अलग तरह से व्यवहार है, जो गरीब हैं वो जेलों में पड़े हैं, बेकसूर होकर भी जेलों में पड़े हैं, सालों साल जेल में पड़े हैं, तो कहां समानता है? इसीलिए क्योंकि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के जीवन में समानता का बहुत बड़ा महत्व था, वो जीवन में तरक्की के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं जो समता का सिद्धांत है, जो बौद्ध धर्म के तीन सिद्धांत हैं, ज्ञान, शील और समता, इनको अपने जीवन में डालने का, अपनाने का प्रयास करूंगा।